हेलो, वेलकाम दिफ्रेंट, हमारे वीडियो को वास्ट कने के लिए आपको बहुत बहुत धन्यवा दिफ्रेंट है तो दिफ्रेंट, आज हम बाग कने वाले हैं जो MSC Math सा उसमें एक मोस्ट पोप्लर ब्रांच होती है Mathematics and Computing Mathematics and Computing और कुछ जगह उसको थोड़ा सा मोडिफाई करके Mathematics and Scientific Computing भी बोलते हैं उसको तो दिफ्रेंट, आज हम पूरा मैंने जो केश की स्टेडी तैयार के हो, मैंने MSC Mathematics and Computing पे तैयार के दिफ्रेंट, यदि आप IIT जेम के थरू आप IIT जेम के थरू, NIT में या IIT में यदि आप एडिमेशन ले रहे हैं, तो आपके लिए बहुत इंपोर्टेंट है, यदि आप Math subjects है, ये वीडियो आपके लिए बहुत इंपोर्टेंट है, तो दिफ्रेंट, पलीज आप हमारे चनल पे नए हैं, तो दिफ्रेंट को सब आपका दिम्स यह कि इसरमा एनाइटी से आइटी से मस्स के साथ में मैं प्लेस्मेंट आता हूं, कोलेज के थरू, किसके थरू, कोलेज के थरू, या IIT हो चाहा एनाइटी हो, यदि आप एनाइटी में अगर आप MSC Mathematics and Computing branch लेते तो आपका डिफ्रेंट शोर है आपका जो इन अपकर अच्छी स्टुडेंट के बारे में कुछ जाहते हैं, हम तो कम्स से कर पाएंगी, हमें MSC complete और वहां पर हमें तो बहुत सारी दिकत प्रोब्लम होगी। आपको किसी प्रकार की टेंसल लेनीग जरूथ नहीं है। अगर मैंने देखा एक आपसार इस्टेंट जो होते हैं और वह M.C.E. करते हैं तो वह भी बहुत कुछ अच्छा कर लेते हैं। और भी बहुत कुछ अच्छा कर लेते हैं। तो बिलकुल आप अच्छा कर सकते हैं। आप एक मैफमटिक्स सब्जेक्ट आप पढ रहे हो लगतार 15 सालों से बहन लोग आप रेटीशिएशन करें हो तो विल्कुल आप अध्सा कर सकते हो आप केंपूट साइंस में आपको जो ये लेंगवेज है जावा प्रोग्रामिंग सी प्लस प्लस इस टाइप के आप एगज़ाम आप जो लेंगवेज है वह आपको सीखने ओगी ये आप मार्केट ने जो और आपो सेख सकते हैं और आप को बिल्कुल भी आपको बस जोस्टों के साथ आपको कार्य करते रहना और किसी पहलागी दिकत निया कि अगर थोड़ा कम है तो पर आपका टार्गेट है आपका प्लेस्मेंट को लेकर आप इंट्रेस्टेड हो के एंट्यूटिंग में तो डिशुनेंट बहुत बहुत दन्य वाद आपका मारे वीडियो वाद करने के लिए थे इंट्यूटिंट